ग्यारा को भगवान जी के नव निर्मीत भवन में पुन्य स्थापित कर की जाएगी प्राण प्रिस्टा बिती शाम शिरी रादा किशन मंदिर में इन वजार सरंद शेहर में सवी नगर निवासी बक्तदानी सजन वे मंदिर कमेटी सजस्यों की अंथक मेनस से सिर्जित नव निर्मीत भविशाल भवन में शिरी रादा किशन मा दुर्गा जी हनुमान जी तथ माकाली जी की मूर्थियों को स्थापित कर पुन्य प्रवान प्रिस्टा करने हैत्तु पुज्य प्रामनों द्वारा निकाले गे शुब महुरत थी 11 जुलाई 2001 की दिनाग र प्रवन बर्मा शिरी रादा कृष्णा मंदिर कमेटी मेन बजार सरन से आप सबी रसिक व्यशनुव के चर्णों में निवेदन करता हूं कि हमारे ठाकुर जी का मूर्ति स्थापना दिवस 11 जुलाई दिन रविवार को 21 जुलाई दिन रविवार को 2021 में मनाया जा रहा है ये मूर्ति स्थापना दिवस हमारे ठाकुर जी का आज से 5 साल पहले जो स्थान हमें दान के रूप में सूद फैमिली के तरफ से दिया गया उस हाल को बनाने में तकरीबन 5 साल लग गए वो आज निर्विगन संपन होने जा रहा है जिसके माद्यम से हम 11 जुलाई दिन रविवार को ठाकुर जी की प्रतिमे का परतान प्रिश्टा करवाने जा रहे हैं उसके साथ हमारे हनुमान जी हमारी मादुर्गा और मा काली का परतान प्रिश्टा सवरूप मनाया जाएगा बहुत से भव्य संत इस कारे करम में पहुँच रहे हैं साथ में हमारे गन्न माने अव्यक्ति आदर्निय श्री रविंदर पुरी जी श्री कपिल कांसल जी और हमारे मंदीप सिंगला जी भाया बलदेव सिंग लक्की जी सभी मिलकर हाजरी लगवा रहे हैं हमारे मुख्य जजमान तो आप भी रसिक जन पधार कर सुबह सबाट बज़े से कारे करम शुरू हो जाएगा उसके बाद हवन होगा पूरन होती होगी और उसके बाद बंढ़ारे का कारे करम ठीक बारा बज़े से चलेगा आप मिलकर ठाकु बोल बांके बेहारी लाल की जै ठाकुर जी के चरणों में विंती के साथ पांच साल के इस लंबे अर्थ से के बाद ठाकुर जी का भव्य निर्मान जो संपूर्ण हो चुगा है भवन का उसका शूम महूर्त 11 जुलाई दिन रविवार को निकला है इस युप लक्ष में ठाकुर जी के चरणों में सुबे पहले सवा अठ वजे हवन होगा उसके बाद पूर्ण आहुती के बाद बंडारा ठीक बारा वजे शुरू होगा उसके बाद संद्या कालिन आर्थी से पहले हरी नाम संकीरतन किया जाएगा जो भी भक्त जन रसिक जन यहां आएंगे अपना अपना भाव प्रगट करेंगे और हरी नाम संकीरतन करेंगे इसी उपलक्ष में आप सभी भक्तों से रसिकों से पूर जोर निवेदन है कर जोर निवेदन है के आप सभी शहर निवासी भक्त रसिक ठाकुर जी के दरवार में 11 जुलाई दिन रवी बार को सुबह ठीक सवाथ बजे पहुंच जाएं और ठाकुर जी के चरणों में अप बहुत कम आते हैं पांच साल की तपस्या के बाद ये शुब घड़ी आई है तो आप सभी इस शुब घड़ी के शाक्सी बने और रवीवार को ठीक 11 जुलाई ठाकुर जी के चरणों में पहुंच कर हाजरी लगवाएं जैजाए शिराधे शाम बहुत ही वदिया उपराला जड़ा है किता जा रहा है एक हाल बनाया मंदर दे पिछे जड़े जगां से की होदा हाल बनाया बहुत शलागा जो कम किता है नहीं बहुत मेनत कर दे आ रहे सी पिछले पंच साल तो जो ठाकुर जी इननगी बहुत अरगा जाए उसले ठाकुर जी प्रथमा दुवारा तो इथे मुर्ति स्ताफना होन जा रही है उसदे आल सारिया मुर्तियां दी स्ताफना होन जा रही है ति मेरे वल्मों आप जी नू सारी पब्लिक नूस मेरे शारी जन्ता नू Aunty उपील है कि जादा तो जादा इते मातरा विच पहुंच के अपन ठाकर जिदा शीरवाद लिए इस दिन आली स्वेरे पूजा होएगी तो उस तो बाद मूर्ति साफ ना तो उस तो बाद लंगर चलेगा कीरतन होएगा बड़े अनन्द रूपी महाल दे विच गयारा जुलाई नुँ जो होण जा रहा है बहुत ही अनन्द आनवाला है एक तरह दा वरिंदा वन जड़ाए वरिंदा वन दा महाल जड़ा इत्थे बनेंगा केमरामेन अकाश दीप के साथ चंदर नाकपार की विशेश रिपोर्ट के साथ चंदर नाकश रिपोर्ट